Welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं एंजल वन लिमिटेड के बारे में, जो कि हमारे मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स व्यू के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, short term long term stock sessions मिल जाएंगे। टू थाउजेंड से ज़्यादा मेंबर्स हैं, तो ये जाकर आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करेंगे अभी, तो मैंने आपको जैसे पहले भी कहा था यहाँ पर कि ये वाला जो लेवल है इसका डायरेक्टली ब्रेकआउट नहीं आएगा, यहाँ पर स्टॉक रेजिस्टेंस लेगा। इसके बाद जब आपको ब्रेकआउट मिलता है तो थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर ज़्यादा सेफ रहेगा बाइंग करने के लिए। बाकी अगर आप चाहो तो ब्रेकआउट के बाद भी जा सकते हो, लेकिन ये जो कैंडल इसने बनाया हुआ है ये बेसिकली एक आपको क्लियरली दिखा रहा है कि ऊपर से सेलिंग आया है और दो लेवल एक साथ ब्रेकआउट करके स्टॉक नहीं निकलता है। तो अगर यहाँ से आपको कोई रेंज बनता हुआ दिखाई दे या फिर स्टॉक अगर करेक्ट करके आता है तो टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड और टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड का टारगेट हमें दे सकता है। ये जो लेवल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से आकर अगर रिवर्सल देता है then हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं, या फिर अगर आपको सेफ ट्रेडिंग करना है तो ट्राई करिएगा इस लेवल के ऊपर ही बाइंग करने के लिए प्लान करिए। ये हमारा लास्ट एनालिसिस था, उसके अकॉर्डिंग अगर आप अभी देखोगे तो मार्केट बन चुका है, वैसा सेलिंग आया करीब करीब ट्वेंटी परसेंट के आसपास का सेलिंग आया, ten to ten to fifteen percent selling आया। Then cover करके अभी हम मिड लेवल्स पर ट्रेड करें तो फिलहाल के लिए एक चीज़ याद रखिए, ये वाला रेजिस्टेंस जोन है और ये वाला सपोर्ट लेवल है, तो इसके बीच में स्टॉक आपको वॉलेटाइल और साइडवेज भी दिख सकता है। जब तक इसका प्रॉपर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं आता है तब तक कोई बहुत बड़ा मोमेंटम आप प्लान नहीं कर सकते हो, क्योंकि जितना ही आपको ये पॉजिटिव दिखेगा उतना ही आपको ये नेगेटिव दिख सकता है। ठीक है, तो जैसे अगर हम बाइंग की बात करेंगे तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि एक हायर हाई का फॉर्मेशन ये बनाता हुआ चल रहा है अभी के टाइम में ये, लेकिन अभी जिस लेवल पर है यहाँ पर कोई कंफर्मेशन नहीं हो सकता, रेजिस्टेंस ले और फिर वहां से सेलिंग किया जाए तो अगेन ये आपको लोअर लो दिखाना स्टार्ट कर देगा। तो जो आज आपके लिए हायर हाई बना हुआ है वो कल आपके लिए लोअर लो में बन, जा, बन जाएगा और बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होने वाला। इस चीज़ को याद रखिएगा। अगर दो कैंडल भी इस टाइप के नेगेटिव आते हैं ना तो यही सेम मोमेंटम आपको नेगेटिव दिखना स्टार्ट हो जाएगा जो आज आपको पॉजिटिव दिख रहा है। ठीक है, तो जब तक प्रॉपर कंफर्मेशन ना मिले तब तक के लिए कम से कम बाइंग अवॉइड करिएगा, क्योंकि एक बार जब आप बाइंग कर लेते हो और उसके बाद अगर ये इस टाइप का फॉर्मेशन इसने दिखाया जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, then आपके पास कोई चांस नहीं होगा वहां पर कि आगे हमें करना क्या है, मतलब कोई आपके पास एनालिसिस बचेगा नहीं उसको करने के लिए कंटिन्यू। तो एक स्टॉप लॉस के साथ अगर फॉलो कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज वेट कर लो जब तक ये प्रॉपर ब्रेकआउट इसका ना दे तब तक के लिए कम से कम बाइंग अवॉइड करके चलो, क्योंकि जैसा इसका बाइंग आ रहा है नॉर्मल बाइंग नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखो शार्प मोमेंटम हुआ, पूरा वॉलेटाइल साइडवेज गया, अगेन एक शार्प मोमेंटम हुआ, फिर सेम दिख रहा है। तो यहाँ पर जो नॉर्मल बायर्स है उसको कुछ नहीं मिल रहा है, जो बड़े बायर्स हैं उनका ही एंट्री है, तो ये पंप होके डंप भी हो सकता है। ठीक है, पंप एंड डंप टाइप का स्टॉक नहीं है, मतलब अगर हम प्रोजेक्शन बिहेवियर की बात करेंगे तो उस टाइप से। ठीक है, तो यहाँ पर ये नॉर्मल बाइंग नहीं है, सिर्फ एक दिन का बाइंग है, दो दिन का बाइंग है और फिर पूरा साइडवेज मार्केट है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, इस टाइप के मोमेंटम बहुत ज़्यादा कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं, कोई भी स्टॉक उठाकर देख लो, इस टाइप के स्टॉक्स बहुत ज़्यादा कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। इसका पहले का मोमेंटम बहुत अच्छा था, बट जब से एक बार सेलिंग आया है तब से अगर आप मोमेंटम देखोगे तो ये वाला जो मोमेंटम अभी आपको दिख रहा है, ये मोमेंटम आप देखो और ये वाले मोमेंटम को अगर आप पूरा देखोगे तो दोनों में बहुत डिफरेंस है। सेलिंग भी आया है, बाइंग भी आया है, फिर सेलिंग आ गया, सब कुछ हुआ है, लेकिन ये जो मोमेंटम है ये कुछ अलग मोमेंटम है प्रीवियस मोमेंटम से।
तो इस टाइप का मोमेंटम जनरली बहुत छोटे स्टॉक्स में बनता होता है कि दो तीन दिन बाइंग के लिए गया, फिर साइडवेज हो गया, फिर दो तीन दिन बाइंग के लिए गया। लाइक अगर आप आलोक इंडस्ट्रीज देख लोगे, जेपी पावर देख लोगे, प्रीवियस टाइम में ट्राइडेंट को देख लोगे, तो उन टाइप के स्टॉक्स में इस टाइप का बिहेवियर नॉर्मल है। बट अगर हम इस टाइप के स्टॉक्स की बात करेंगे, ये एक अच्छा खासा स्टॉक है, इसमें ये नॉर्मल नहीं है। तो इसमें अगर आप बाइंग के लिए प्लान कर रहे हो तो आपका रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर हो सकता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.